Welcome to SHUKLA STUDY POINT. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SHUKLA STUDY POINT में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे गृह विज्ञान BA2ndsemester के लगभग 100 से अधिक ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्नों के बारे में, जो कि आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे। दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय का जो आज पेपर लगा हुआ है उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण है ये, यानी HSC 104 में यही प्रश्न आने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को देख लीजिएगा अभी, ठीक है। शाम मीटिंग में आपकी, आपके पेपर हैं तो आप सुबह आप इसको देख लीजिए। तो ये मॉडल पेपर है 2024 और 25 की परीक्षाओं के लिए। 2025 की परीक्षाओं में भी यही प्रश्न आएंगे। इसके अलावा कानपुर विश्वविद्यालय में भी ये प्रश्न आएंगे। महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, MJPRU के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। जिनकी भी परीक्षा ऑब्जेक्टिव होती है उन सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण है ये लेक्चर। वस्त्र परिधान का परिचय और परिवार संसाधन प्रबंध के बारे में आपको जानना है, ठीक है। तो इसके बारे में आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। पहला प्रश्न, पिस्सू कौन सा रोग होता है? सॉरी, पिस्सू कौन सा रोग फैलाते हैं? तो पिस्सू जो होते हैं वो प्लेग रोग फैलाते हैं। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। क्लोरीन के द्वारा पानी का शुद्धिकरण कौन सी विधि है? क्लोरीन के द्वारा पानी की शुद्धिकरण कौन सी विधि भैया? तो ये रासायनिक विधि है। अगर क्लोरीन के द्वारा आप, अ, पानी को शुद्ध करते हैं तो वो कौन सी विधि मानी जाती है? वो रासायनिक विधि है पानी शुद्ध करने की। अगला प्रश्न, दीमक का भोजन क्या है? दीमक का भोजन होता है लकड़ी, ठीक है, लकड़ी खाती है दीमक। ऑप्शन नंबर इसका बा करेक्ट आंसर होगा। आगे देखते हैं अगला प्रश्न। आपने जंगल वगैरह में अगर कहीं गए होंगे तो क-, आपने देखी होगी, अ, बांप बनाती हैं ये लोग एक प्रकार से मिट्टी का, लकड़ी को चाल कर मिट्टी बना देते हैं, पेड़ों के ऊपर चिपके रहते हैं। अगला प्रश्न है, चांदी की बनी वस्तुओं को साफ करने के लिए, अ, किसका प्रयोग किया जाता है? नमक और नींबू का, सोडा और नींबू का, सिरका का, या नमक और सोडा का? किसका प्रयोग करते हैं फटाफट से आप बताएंगे। तो चांदी की बनी हुई जो वस्तुएं होती हैं उनको साफ करने के लिए नमक और सोडा का प्रयोग करते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। अगर आप पायल वायल साफ करना चाहती हैं तो आप इसको अगर यूज करें नमक और सोडा तो बढ़िया साफ हो जाएगा। अगला प्रश्न है, गृह सज्जा का उद्देश्य कौन सा नहीं है इनमें से? गृह सज्जा का उद्देश्य कौन सा नहीं है? तो सौंदर्य को बढ़ाना ये उद्देश्य है, अभिव्यक्ति को बढ़ाना ये भी गृह सज्जा का नहीं, गृह को यानी घर को सजाने का उद्देश्य ये भी होता है। और किसी स्थान को सदुपयोग करना, किसी स्थान का सदुपयोग करना ये भी एक प्रकार से सदुपयोग करना गृह सज्जा में नहीं आता, उपयोगिता को बढ़ाना ये भी आता है। किसी स्थान का सदुपयोग करना, स्थान का सदुपयोग करना ये भी गृह सज्जा का उद्देश्य है। तो इनमें से कौन सा नहीं है पूछा गया है ना। तो किसी स्थान का सदुपयोग करना, उपयोगिता बढ़ाना, सौंदर्य बढ़ाना, अभिव्यक्ति बढ़ाना, ये सब गृह सज्जा का ही उद्देश्य होता है। तो ये सब ऑप्शन नंबर एक ई ऑप्शन कर लेंगे, इनमें से सभी राइट आंसर लगा देंगे। आगे देखेंगे अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है। अगला प्रश्न है, गुणों का वह संयोजन जो प्रशिक्षित आंख तथा मकान को आनंद देने वाला होता है क्या कहलाता है? तो गुणों का वह संयोजन जो प्रशिक्षित आंख तथा मकान को आनंद देने वाला होता है उसे बोलते हैं क्या? सौंदर्य या गृह सज्जा या, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, गृह सज्जा में मितव्ययिता से क्या तात्पर्य? मितव्ययिता माने होता है कम खर्चीला या उचित खर्चा करना, ठीक है, तो ये इसका मतलब होता है कम खर्चीली सज्जा को ही गृह सज्जा में मितव्ययिता कहते हैं। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, गृह सज्जा के कितने उद्देश्य होते हैं? गृह सज्जा के छह उद्देश्य होते हैं। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है, मनुष्य की निम्नलिखित मूलभूत आवश्यकताओं में से कौन सी प्रमुख अवस्था इनमें से है? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। तो मनुष्य की मूलभूत आवश्यकताओं में क्या चीज़ें आती हैं? देखिए, रोटी, कपड़ा, मकान, ये तीन मुख्य अवस्थाएं हैं, बाकी बाद में हैं। अवस्था आवश्यकताएं तीन कौन कौन सी हैं? रोटी, कपड़ा, मकान। तो मनोरंजन तो बाद में आता है, खेलकूद भी और फास्ट फूड भी ये बाद का है। रोटी, कपड़ा और मकान, तो वस्त्र इसमें आ गया कपड़ा में, बिल्कुल ये मूलभूत आवश्यकता में से एक है। Option number C correct answer हो जाएगा इसका। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, रेसलनिट से किस प्रकार के वस्त्र नहीं बनते हैं? तो रेसलनिट से किस प्रकार के वस्त्र नहीं बनते हैं? देखें तो लेस नेट, कार्टन, ड्रेपरी, कालीन और गलीचे, ये सब इससे नहीं बनते हैं। ऑप्शन नंबर डी लगा देंगे उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न, करखे के मुख्य भाग कौन से हैं? करखे के मुख्य भाग कौन से हैं? ताने का बेलन जो होता है करखे का मुख्य भाग होता है। अगला क्वेश्चन है, बाएं हाथ की बुनाई किसको कहते हैं? बाएं हाथ की बुनाई इनमें से ट्विल बुनाई को कहते हैं। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपसे बन सकता है, ट्विल बनावट वाले वस्त्रों में किस प्रकार की धारियां दिखाई देती हैं? तिरछी, सीधी, लहराती हुई धारियां या पड़ी धारियां, बताएं। तो ट्विल बनावट या ट्विल ट्विल बुनाई वाले वस्त्रों में जो होता है वो तिरछी धारियां जो है दिखाई पड़ती हैं। ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर होगा। हार्नेस क्या है? हार्नेस क्या होता है? करघे में लगा एक फ्रेम होता है हार्नेस। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, ये मशीन, सिलाई मशीन में आप देखते हैं सब आपको मिलेगा। अच्छा ये बताएं, डॉबी में बने वस्त्र के डिजाइन का आकार कैसा होता है? तो डॉबी में बने वस्त्र के डिजाइन का जो आकार होता है वो छोटा होता है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। फैशन को निर्धारित करने वाला तथ्य आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक या तीनों? तो फैशन को निर्धारित करने वाले तथ्य जो होते हैं ये तीनों होते हैं। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। वस्त्रों के द्वितीयक लक्षणों व गुणों में क्या शामिल नहीं है? वस्त्रों के द्वितीयक लक्षणों या गुणों में क्या शामिल नहीं है बताइए। तो घाव मतलब कि घनाव, भौतिक आकार और कठोरता ये द्वितीयक लक्षणों में शामिल नहीं है, इनमें से सभी। अगला प्रश्न है, वस्त्र मंत्रालय स्थापित किया गया था कब? तो उन्नीस सौ उनसठ में नवंबर। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, रेमी वस्त्र मतलब कि रेमी वनस्पति रेशा प्राप्त होता है, बताएं। फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे।
रेमी वनस्पतिक रेशा जो होता है कहाँ से प्राप्त होता है? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपकी परीक्षा के लिए, ऐसे ही प्रश्न आपसे पूछे जाते रहते हैं। अच्छा बताइए, प्राकृतिक रेशे कौन से होते हैं? जैसे कपास हो गया, फ्लेक्स हो गया, जूट हो गया, सब प्राकृतिक रेशे हैं, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अच्छा, ज्वालारोधी रेशे कौन होते हैं? ऊन जो है ज्वालारोधी रेशा है। खनिज रेशों का कौन सा उदाहरण? देखिए खनिज का रेशा जैसे कांच रेशा हो गया, ग्लास टूल हो गया, राक वूल हो गया, ये सब आपके जो है खनिज रेशे हैं, ठीक है। प्राकृतिक रेशा ऊन, कपास, रेशम, ये सब प्राकृतिक हैं। रेशम जो है रेशम के कीड़े से प्राप्त होता है। 2023 में प्रश्न पूछा गया था। आपसे पूछा जाता है कि डी गमिंग क्रिया जो होती किस पर करी जाती है? तो रेशम पर करी जाती है। ब्लीचिंग किस पर की जाती है? कपास पर करी जाती है, ठीक है। नर्सरीकरण किस पर किया जाता है? कपास पर किया जाता है। मानव निर्मित रेशा कौन सा है? तो देखिए रियान जो है मानव निर्मित रेशा है। ये सब 2023 में प्रश्न पूछे गए हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। टेक्सटाइल की सबसे छोटी इकाई यानी कि वस्त्र विज्ञान की सबसे छोटी इकाई कौन सी होती है? रेशा, ठीक है। 2023 के ये सब प्रश्न हैं। चलिए आगे देखने का प्रयास करते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। रेमी वानस्पतिक रेशा प्राप्त होता है, तो रेमी वानस्पतिक रेशा प्राप्त होता है तने से। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न सेरिलीन है। सेरिलीन क्या है भैया? सेरिलीन गोंद होता है। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। रेटिंग प्रक्रिया है। रेटिंग प्रक्रिया क्या? खमीरीकरण की, खौलाने की, ऑक्सीकरण की या गोंद लगाने की? तो रेटिंग जो होती है खमीरीकरण की एक प्रक्रिया है। ये ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। ट्राईकोट शब्द किस भाषा के ट्रिको शब्द से लिया गया है? तो ट्राईकोट शब्द जो है वो फ्रेंच भाषा के ट्रिको शब्द से लिया गया है। बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। बुनाई की प्रमुख रूप से कितनी जो है क्रियाएं होती हैं बुनाई की? तो बुनाई की कितनी क्रियाएं होती हैं? बुनाई की चार क्रियाएं होती हैं। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, वस्त्र के उल्टी और बुनाई को क्या कहते हैं? वस्त्र के उल्टी और बुनाई को बोलते हैं साटिन बुनाई। Option number A correct answer होगा। अगला प्रश्न है, टापा वस्त्र का निर्माण किया जाता है। टापा वस्त्र का निर्माण ओक वृक्ष की छाल से किया जाता है। ओक वृक्ष की छाल से टापा वस्त्र का निर्माण किया जाता है। इसका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, फुज्जीदार वस्त्र किस प्रकार के सूत से बनते हैं? तो फुज्जीदार वस्त्र जो होते हैं ये फिलामेंट के रेशों से बनते हैं। किससे? फिलामेंट के रेशों से। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, वस्त्र बुनते समय दो या तीन अलग अलग बुनाई देनी हो तो किस विधि का प्रयोग करते हैं? बताएं कौन सी विधि का प्रयोग करेंगे उस समय? रेगुलेटर, रेगुलर साटिन का या टोइल ट्विन बुनाई का या विषम साटिन का? तो वस्त्र बुनते समय दो या तीन अलग अलग बुनाई देनी होती है तो ऐसी विधि में क्रॉस बॉर्डर या डाबी, मतलब क्रॉस बॉर्डर डाबी बुनाई का प्रयोग करते हैं। इसका डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ये सब प्रश्न आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, क्लियर। एक होती है रिब बुनाई, एक होती है साटिन बुनाई, एक बास्केट बुनाई होती है, ठीक है। फैंसी बुनाइयों में आप देखते हैं साधारण बुनाई कई प्रकार की होती है, जैसे कि सादी बुनाई हो गई, रिब बुनाई हो गई, साटिन बुनाई, बास्केट बुनाई, ट्विल बुनाई, ठीक है, हक बैक बुनाई है एक, एक हनी कॉम्ब बुनाई होती है। तो ये सब साधारण बुनाई है। फैंसी बुनाइयों में जैसे कई बुनाई आती हैं आपकी, जैसे कि एक रोएदार बुनाई होती है, इसको माइल बुनाई बोलते हैं। एक चिड़िया की आँख वाली जो है डाट बुनाई होती है, वो डाबी बुनाई चिड़िया की आँख वाली। इसके अलावा द्विवस्त्र या डबल क्लाथ बुनाई एक होती है, एक क्रेप बुनाई होती है, एक कॉर्डर मतलब कि कॉर्डराई बुनाई होती है, एक मखमली बुनाई होती है, एक लीनो बुनाई होती है, एक जैकार्ड बुनाई होती है और एक स्विवेल बुनाई होती है। ये सब फैंसी बुनाइयाँ होती हैं, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अब बुनाई प्रक्रिया का दूसरा चरण कौन सा होता है? बुनाई प्रक्रिया का दूसरा चरण को पीकिंग बोलते हैं, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ये सब प्रश्न परीक्षा में पूछे जा सकते हैं आपकी बार। 2022 और 23 में कई प्रश्न आपकी परीक्षा में आए हुए हैं, जैसे कि आपसे पूछा गया था कि कपड़े की प्राथमिक विशेषताएं क्या होती है, तो कपड़ा लचीलापन होता है, मजबूत पकड़ होनी चाहिए, एक समानता कपड़े में होनी चाहिए, कपड़े की पहली विशेषता यही होती है। इसके अलावा अच्छा, बुने हुए कपड़े का उदाहरण क्या है? जैसे डेनिम जो होता है बुने हुए कपड़े का उदाहरण है। ऐसे प्रश्न आपसे पूछता है, ठीक है, कि जो है बुनियादी सादा बुनाई के उदाहरण कौन से हैं, तो मसलिन, ठीक है। ऐसे कई प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि जो है मैट्री फैब्रिक किसका उदाहरण है, तो बास्केट बुनाई का उदाहरण है मैट्री फैब्रिक्स, ठीक है। अच्छा बताएं, गीले होने पर सर्वाधिक मजबूत कपड़ा कौन होता है? गीले होने पर सर्वाधिक मजबूत कपड़ा इनमें से फटाफट से आप बताएंगे। तो गीले होने पर सर्वाधिक मजबूत कपड़ा होता है कपास, ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अच्छा, कपास के बुने हुए किनारे को जाना जाता है किस नाम से? सेल्वेज नाम से जानते हैं, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ओके। अच्छा, कपड़ा निर्माण के प्रकार, बुनना, बिनाई करना, सिलाई करना, ये सब कपड़ा निर्माण के प्रकार होते हैं। कपड़ा के फिनिशिंग कैसे की जाती है? स्काउटिंग के माध्यम से, ब्लीचिंग के माध्यम से, शाइनिंग के माध्यम से, साइ-, साइजिंग के माध्यम से। तो ये सब कपड़ा फिनिशिंग के, कपड़ा को चमकाने के प्रकार होते हैं, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अच्छा ये बताइए, शेड के माध्यम से, शेड के माध्यम से बानों के धागों का गुजरना क्या कहलाता है? तो शेड के माध्यम से बानों के धागों को का गुजरना पीकिंग क्रिया कहलाता है, ये बात ध्यान रखेंगे। ऊन की प्रोटीन होती है, ऊन की प्रोटीन कौन सी होती है? तो केराटीन प्रोटीन होती है। दा ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? रेशम का जन्म किस देश में हुआ है? बताइएगा, फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। रेशम का जन्म किस देश में हुआ है? तो चाइना में हुआ है रेशम का जन्म, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, चलिए, ये सब बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और ऐसे ही प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे, तो इन चीज़ों को आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है।
ओके, प्रश्न आपसे ऐसे पूछे जाएंगे। चलिए आगे प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। अगला, रेशम के कीड़े की आयु यानी जीवन काल कितना होता है? तो रेशम के कीड़े की आयु का जीवन काल दो महीने होता है। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। प्लास्टिक फाइबर इनमें से है। प्लास्टिक फाइबर क्या है? नायलॉन प्लास्टिक फाइबर है। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, नायलॉन है। नायलॉन क्या है भैया? नायलॉन जो होता है वो ताप के प्रति उदासीन होता है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। निम्न में से कौन सा कृत्रिम रेशा नहीं है? कृत्रिम रेशा कौन सा नहीं है? लिनन जो है कृत्रिम रेशा नहीं है। इसका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। बाकी एस्बेस्टस, नायलॉन और विस्कोस ये सब कृत्रिम है। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सी धातु नहीं है इनमें से? देखिए धातु इनमें से कौन सा नहीं है? पॉलीमर एक धातु नहीं है, बाकी लोहा, पीतल और तांबा ये सब धातु हैं। अगला प्रश्न, कौन सा रेशा जादुई रेशे के नाम से जाना जाता है? तो जादुई रेशे को नायलॉन कहते हैं। ऑप्शन नंबर इसका बा करेक्ट आंसर होगा। बहुत बढ़िया प्रश्न है। निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक रेशा नहीं है इनमें से? प्राकृतिक रेशा कौन सा नहीं है भैया? रेयान जो है प्राकृतिक रेशा नहीं है। कपास, रेशम और ऊन प्राकृतिक रेशा है, रेयान मानव निर्मित है। अगला प्रश्न, मानवकृत रेशों का निर्माण हुआ है। मानवकृत रेशों का निर्माण हुआ है कब? तो बीसवीं शताब्दी में हुआ है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। सभी प्राकृतिक रेशों में सबसे लंबा, हल्का, आकर्षक और सुंदर रेशा कौन सा होता है? कपास का, लिनन का, रेशम का या ऊन का? तो रेशम का होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा, सिल्क जिसको बोलते हैं। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। कपास उत्पादन के क्षेत्र में सर्वप्रथम स्थान पर कौन है? कौन सा देश है कपास उत्पादन में? तो कपास के उत्पादन में सर्वप्रथम या सर्व सर्वाधिक उत्पादन में अमेरिका नंबर वन पर है। ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, सबसे पहले भारत में सूती मिल की स्थापना कहाँ पर हुई थी? तो भारत में सबसे पहले सूती मिल की स्थापना हुई थी कलकत्ता में, कोलकाता। ऑप्शन नंबर एक, ए करेक्ट आंसर होगा इसका। कपास का पौधा होता है, बताए, द्विवर्षीय, छमाही, तिमाही या फिर बहुवर्षीय या एक वर्षीय? तो ये होता है भैया क्या, एक वर्षीय होता है कपास का पौधा। इसका डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये सब प्रश्न परीक्षा की दृष्टि से आपके बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। ऐसे ही प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे तो आप इन चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है। अच्छा, कपास का रेशा प्राप्त होता है कहाँ से? पाड़ से प्राप्त होता है। ऊन प्राप्त होता है कहाँ से? अंगोरा भेड़ों से ऊन प्राप्त होता है। टेक्सटाइल की सबसे छोटी इकाई रेशा होती है, ठीक है। कपास को रेशों का राजा कहा जाता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। कपास को रेशों का राजा कहा जाता है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अच्छा, ये बताइए किस रेशे की चमक सबसे अधिक होती है? तो रेशम की चमक सबसे अधिक होती है, ओके। और ये बताएं कि खनिज रेशों के उदाहरण कौन से हैं? तो ग्लास टूल, कांच का रेशा, राक पूल, ये सब खनिज के उदाहरण है, ठीक, खनिज रेशों के, ओके। अच्छा, ये बताइए कि जो है फाइबर रेशों में सबसे छोटा कौन होता है? सूती, ठीक है, सूती फाइबर रेशों में सबसे छोटा होता है, ओके। चलिए लिनन रेशा जो होता है उसका रंग कैसा होता है? हल्का पीला होता है। चले आगे देखते हैं अगला प्रश्न, लिनन की भूमि कहा जाता है। लिनन की भूमि किसको कहते हैं? मिस्र को लिनन की भूमि कहा जाता है। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा इसका। लिनन का रेशा प्राप्त किया जा सकता है। लिनन का रेशा जो है कहाँ से प्राप्त किया जाता है? तो फ्लेक्स के तने से प्राप्त किया जाता है। इसका डी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, वस्त्र विज्ञान की जानकारी से लाभ है। वस्त्र विज्ञान की जानकारी से क्या लाभ है भैया? वस्त्रों के रख रखाव का ज्ञान। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा तंतु प्राणीज है? निम्न में से कौन सा तंतु प्राणीज है भैया? फटाफट से आप बताएंगे। इनमें से रेशम जो है वो प्राणीज है। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, कपास के पौधे का मुख्य भाग होता है। कपास के पौधे का मुख्य भाग होता है सेलुलोज से। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, लिनन के रेशे की लंबाई होती है। लिनन के रेशे की लंबाई कितनी होती है? तो 12 से 20 के आसपास होती है। इसका बा ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। ऊन ही एकमात्र रेशा है जिसमें होता है क्या? जिसमें सल्फर होता है। ऑप्शन नंबर बा करेक्ट आंसर होगा। आइए आगे देखते हैं और भी आगे चीज़ों को समझने का प्रयास करते हैं। अगला प्रश्न है कि कौन सा धागा लचकदार है इनमें से? इनमें से जो स्टैक्स धागा होता है वो लचकदार होता है। इसका बा ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, ऊन, ऊनी के नन्हे नन्हे रेशों को आपस में उलझाकर जोड़कर ताप से प्रभावित करके तथा दबाव डाल करके जमा दिया जाता है, उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं नमदा। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, फेंक देने वाली वस्तुएं वस्त्र बनाई जाती हैं। फेंक देने वाली वस्तुएं वस्त्र बनाई जाती हैं तो कागज से बनाई जाती हैं। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर, जो वस्तुएं फेंक दी जाती हैं वो कागज से बनाई जाती हैं। अगला प्रश्न, सलाइयों अथवा सुई की सहायता से सूत के फंदों को फंसा करके एवं श्रृंखला बनाई जाती है, इस विधि को क्या कहते हैं? तो सलाई और सुई के माध्यम से जो इधर फंसा करके जो फंदे चढ़ाए जाते हैं, जो स्वेटर वगैरह महिलाएं सीती हैं, उसको क्या बोलते हैं? नीटिंग बोलते हैं। इसका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। कपास के उत्पादन में सर्वोच्च स्थान प्राप्त देश कौन सा है? कपास के उत्पादन में सर्वोच्च स्थान देश अमेरिका को प्राप्त है, मतलब अमेरिका सबसे ज़्यादा कपास उत्पादन में अग्रणी है। सी ऑप्शन। अगला प्रश्न, तकली को किस प्रकार यंत्र माना जाता है? तकली को किस प्रकार का यंत्र मानते हैं? तो ये हस्तचलित यंत्र है तकली, हाथों से चलने वाला। सा ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। साधारण धागे में मजबूती लाने के लिए क्या दिया जाना चाहिए? साधारण धागे में मजबूती लाने के लिए क्या दिया जाना चाहिए? तो शुरू से अंत तक एक सी ऐंठन दी जानी चाहिए। ऑप्शन नंबर इसका दा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, सम्मिश्रित धागे को बनाने के लिए कितने धागों का प्रयोग में लिया जाता है? तो सम्मिश्रित धागे को बनाने के लिए एक से अधिक वर्ग के धागों को प्रयोग में लेते हैं। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से सम्मिश्रित धागों से निम्न मतलब किस मूल के वस्त्रों का निर्माण होता है? तो सम्मिश्रित मूल मतलब कि सम्मिश्रित धागों में जो है वो किस मूल का होता है? निम्न मूल के वस्त्रों का निर्माण होता है। B option.
आगे देखिएगा, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग देखेंगे। वीडियो को लाइक और चैनल पर अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ऐसे ही वीडियोस लगातार मैं देता रहता हूँ। अगला प्रश्न, कौन सी परिसज्जा सिकुड़न प्रतिरोधक के लिए प्रयुक्त की जाती है? बताएं, सिकुड़न प्रतिरोधक के लिए कौन सी सज्जा का प्रयोग करते हैं? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है परीक्षा की दृष्टि से। सिकुड़न परिसज्जा के लिए, सिकुड़न परिसज्जा के लिए सिकुड़न मतलब परिसज्जा सिकुड़न प्रतिरोधक के रूप में प्रयुक्त किया जाता है। किसका प्रयोग किया करते हैं भाई? सेनफोराइजिंग का, टेंटरिंग का, या फिर जो है श्रीनाइजिंग का, या फिर से, सेरेइंग का। तो प्रयोग करते हैं सेनफोराइजिंग का। ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। आगे बढ़ा जाए। चलिए, प्रश्न आपकी स्क्रीन पर क्या आ चुका है भाई? प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सभी लोग देखेंगे। सूती वस्त्रों को सिकुड़न अवरोधक बनाया जाता है। सूती वस्त्रों को सिकुड़न अवरोधक बनाया जाता है सेनफोराइजिंग के द्वारा। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, कौन सी धब्बे छुड़ाने की विधि नहीं है इनमें से? धब्बे छुड़ाने की विधि कौन सी नहीं है? देखिए, भाप विधि से धब्बे छुड़ाए जाते हैं, बुंदक विधि और डुबो करके दाग छुड़ाए जाते हैं धब्बे। परिसज्जा के द्वारा एक प्रकार से नहीं। ऑप्शन नंबर इसका दा करेक्ट आंसर होगा। कार्यशाला कहा जाता है, कार्यशाला रसोई घर को कार्यशाला कहा जाता है इनमें से। ऑप्शन नंबर आ करेक्ट आंसर होगा। कौन सी धातु है इनमें से बताएं? धातु कौन सी है? तांबा, रेयान, पॉलीमर या नायलॉन। तो इनमें से धातु कौन सी है? तांबा जो है एक धातु है, बाकी सब रेशे हैं, नायलॉन, पॉलीमर और रेयान। अगला प्रश्न, सूती वस्त्रों के अतिरिक्त चमक लाने वाली परिसज्जा। सूती वस्त्रों में अतिरिक्त चमक लाने वाली परिसज्जा कौन सी होती है? तो मर्सराइजिंग होती है। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। परिसज्जा का क्या उद्देश्य होता है? परिसज्जा का उद्देश्य होता है वस्त्रों में भिन्नता लाना। ऑप्शन नंबर इसका दा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, कपड़े पर की जाने वाली विशिष्ट परिष्कृति। कपड़े पर की जाने वाली विशिष्ट परिष्कृति जो होती है वो क्या होती? कताई, बुनाई, शुष्क धुलाई, तो ये नहीं, तीनों नहीं होती, परिसज्जा होती है वो। ठीक है, तो डी ऑप्शन इनमें से कोई नहीं लगा दीजिएगा। अगला प्रश्न, परिसज्जा द्वारा वस्त्रों को रंगहीन व श्वेत बनाया जाता है किस क्रिया के द्वारा? तो कपड़े पर मतलब प्रश्न क्या है कि परिसज्जा के द्वारा नहीं, परिसज्जा के द्वारा वस्त्रों को रंगहीन व श्वेत बनाया जाता है ब्लीचिंग के द्वारा। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा घोलक है इनमें से? घोलक कौन सा है? तो पेट्रोल एक घोलक का काम करता है। ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सी यांत्रिक पारिष्कृति नहीं है? यांत्रिक पारिष्कृति जो है मर्सीराइजिंग नहीं, बाकी कुटाई करना, कैलेंडरिंग और क्रेपिंग ये सब यांत्रिक पारिष्कृति हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, बढ़िया प्रश्न है परीक्षा की दृष्टि से। प्रश्न पूछा गया है, लक्ष्य का प्रकार नहीं है इनमें से, बताएं।
अच्छा बताएं, प्रबंधन की प्रक्रिया के तत्व कौन कौन से हैं? तो प्रबंधन की प्रक्रिया में योजना, आयोजन, नियंत्रण ये सब आता है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो उपयुक्त तो सभी मिलेगा। आपसे पूछेगा प्रबंधन में प्रेरणा कारक कौन है, तो मान, लक्ष्य, मानक ये तीनों प्रेरणा के कारक होते हैं, ठीक है। मानक दो प्रकार के होते हैं। निर्णय लेने की प्रक्रिया में कितने चरण होते हैं, तो पांच चरण होते हैं। प्रबंधन के कितने चरण होते हैं, तो मूल्यांकन, योजना, समन्वय, योजना, आयोजन, नियंत्रण, ये सब आपके प्रबंधन प्रक्रिया के चरण हैं, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, क्लियर। अच्छा, पोस्ट कार्ब विधि जो है ये लुथर गुलिक से रिलेटेड है, उन्होंने उस विधि को दिया है पोस्ट पोस्ट कार्ब विधि, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, परीक्षा में प्रश्न आ सकता है आपके, ठीक है। लुथर गुलिक में जो जो पोस्ट कार्ब विधि दी है उसमें योग्यता, रुचि, ज्ञान, कौशल, मतलब इसमें तो ये नहीं शामिल है, उसमें लुथर गुलिक के जो द्वारा जो दिया गया पोस्ट कार्ब, पोस्ट कार्ब विधि आपसे पूछा जाएगा किसने दिया है पोस्ट पोस्ट कार्ब। किसी भी योजना को चलाने के लिए जो है एक योजना होती है पोस्ट कार्ब, यानी पी मतलब होता है प्लानिंग, ओ माने ऑर्गेनाइजिंग, एस माने स्टाफिंग, डी माने डायरेक्टिंग, सी ओ माने कोऑर्डिनेटिंग, आर माने रिपोर्टिंग और बी माने बजटिंग। यानी कि प्लानिंग माने योजना बनाना, ओ माने यानी ऑर्गेनाइजिंग करना यानी संगठन बनाना, एस माने स्टाफिंग करना एक स्टाफ की व्यवस्था करना, डी माने डायरेक्टिंग मतलब कि एक निर्देशन देना वाला होना चाहिए, कोऑर्डिनेटिंग मतलब समन्वय सभी में तालमेल होना चाहिए संगठन में। इसके अलावा आर माने रिपोर्टिंग यानी कि प्रतिवेदन या रिपोर्ट प्रस्तुत करने के लिए एक दो लोग होने चाहिए, ठीक है। इसमें इसके अलावा बजटिंग यानी रुपया पैसे की व्यवस्था। तो इस तरीके से सारी की सारी जो चीज़ें आपकी मैनेजमेंट के लिए ज़रूरी होता है, लुथर गुलिक महोदय के द्वारा दिया गया पोस्ट कार्ब विधि, ठीक है, क्लियर, ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका, लक्ष्य का प्रकार नहीं है इनमें से बताएं, लक्ष्य का प्रकार क्या नहीं है भैया? लक्ष्य का प्रकार नहीं है, लक्ष्य का प्रकार क्या नहीं है? बिल्कुल, इसका सार्वभौमिक लक्ष्य जो है कोई लक्ष्य नहीं होता है। दीर्घकालीन लक्ष्य, अल्पकालीन लक्ष्य और मध्य अंतः लक्ष्य, ये तीनों लक्ष्य हैं। अगला प्रश्न, मूल्य शब्द है, मूल्य शब्द जो है ये अनिश्चित और आत्मगत है, ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा दोनों। लय की उत्पत्ति कैसे होती है? लय की उत्पत्ति जो होती है निरंतरता से, आवृत्ति से और अनुक्रम से, इन तीनों से लय की उत्पत्ति होती है। डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न, जब प्राप्त संतोष चाहे गए संतोष से कम होता है या फिर जब प्राप्त संतोष चाहे गए संतोष से कम होता हो जाता है तो यह मूल्यांकन का, का, क्या कहलाता है? तो जब प्राप्त संतोष चाहे गए संतोष से कम हो जाता है, चाहे गए संतोष यानी जितना आप चाह रहे होते हैं उससे कम हो जाता है प्राप्त संतोष, तो यह मूल्यांकन कैसा कहलाता है? तो इसको बोलते हैं ऋणात्मक मूल्यांकन, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका बा करेक्ट आंसर होगा, यानी आप जितना चाह रहे हो उतना आपको नहीं मिला तो ऋणात्मक हो जाता है। आगे देखेंगे, सामान्य गुणों को देखने हेतु कौन सा मूल्यांकन किया जाता है? सामान्य गुणों को देखने हेतु कौन सा मूल्यांकन किया जाता है? तो सरसरी तौर पर मूल्यांकन किया जाता है, ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, किस मूल्यांकन में गहराई से विश्लेषण किया जाता है? गहराई से विश्लेषण किसमें करते हैं? तो सविस्तार मूल्यांकन में गहराई से किया जाता है जो है आकलन, option number B correct answer होगा। मूल्यांकन किस प्रकार या किस आधार पर किया जाता है? तो मूल्यांकन जो होता है ये लक्ष्यों के आधार पर, मूल्यों के आधार पर और स्तरों के आधार पर, इन सभी आधार पर मूल्यांकन किया जाता है। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा इसका। अगला प्रश्न, स्वमूल्यांकन किन बातों को ध्यान में रख करके किया जाता है? स्वमूल्यांकन जो होता है वो लक्ष्यों की तक पहुंचने में मिली सफलता और व्यवस्था प्रक्रिया में प्राप्त सफलता, गृहिणी की स्वयं में प्रबंध कुशलता, इन तीनों को ध्यान में रख करके किया जाता है। तो इसका डी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा, उपरोक्त तो सभी। अगला प्रश्न, पारकर के अनुसार मानव आचरण को नियंत्रित करने वाला मूल्य नहीं है। पारकर के अनुसार मानव आचरण को नियंत्रित करने वाला मूल्य कौन सा नहीं है? कार्य क्षमता नहीं है। बाकी खेल, धर्म, महत्वाकांक्षाएं तीनों होते हैं। साधनात्मक मूल्यों को कभी कभी कहा जाता है, साधना साधनात्मक मूल्यों को लक्ष्य मूल्य कहा जाता है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, परीक्षा में प्रश्न आ सकता है। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। अच्छा बताएं, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो आठ मार्च को मनाया जाता है। ये बात ध्यान रखिएगा, परीक्षा में प्रश्न आ सकता है आपके। मानव संसाधन कौन से होते हैं? ज्ञान, दृष्टिकोण, दक्षता, ये सब मानव संसाधन है, ये सब ध्यान रखिएगा। पारंपरिक मानक कौन से होते हैं? कठोर, परंपरागत, नियत, ये सब पारंपरिक मानक है। मानव संसाधन में क्या शामिल है भाई? मानव संसाधन में मनोवृत्ति, ऊर्जा, ज्ञान, ये सब मानव संसाधन है। ठीक है, क्लियर। संसाधनों में प्रेरक कौन होते हैं? तो मानक, मान, लक्ष्य, ये सब प्रेरक का काम करते हैं। प्राकृतिक संसाधन क्या है? पानी, हवा, सूरज की रोशनी, सब प्राकृतिक संसाधन है। ये सब प्रश्न पूछा गया है 2023 में। ठीक है, पारिवारिक जीवन चक्र में कितने चरण होते हैं? तो तीन चक्र, तीन चरण होते हैं। भी प्रश्न 2023 में आया हुआ है, आपकी परीक्षा में आ सकता है। ठीक है, मानव संसाधन में शामिल है मनोवृत्ति, ज्ञान, ऊर्जा, तीनों शामिल है। ठीक है, संसाधनों के उदाहरण है, आपसे पूछा जाता है धन, समय, ऊर्जा, तो बिल्कुल तीनों है उपरोक्त सभी। तो ऐसे कई प्रश्न आपकी परीक्षा में 2023 में पूछे गए थे, तो आप इनको थोड़ा सा याद कर लीजिएगा, इन प्रश्नों को ध्यान से। वीडियो को दो से तीन बार आप देख लीजिएगा, आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण लेक्चर है। ठीक है, मैं कल शाम में ये क्लास नहीं ले पाया, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, लेकिन मैं आज हाजिर हूँ सुबह लेकर के आपकी क्लास। चलें, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, परिवार का अस्थायित्व निर्भर करता है। फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। परिवार का अस्थायित्व निर्भर करता है भैया किस पर? परिवार का अस्थायित्व जो होता है किस पर निर्भर करता है? पति पत्नी के संबंध पर, या फिर अच्छे पारिवारिक संबंधों पर, या संतान उत्पत्ति पर, या आर्थिक और सामाजिक स्थिति पर। तो अच्छे पारिवारिक संबंधों पर परिवार का अस्थायित्व निर्भर करता है। इसका बा ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, पारिवारिक जीवन चक्र की किस अवस्था को परिवार का स्थापत्य काल कहा जाता है? बताएं फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। बताइए, पारिवारिक जीवन चक्र की किस अवस्था को परिवार का स्थापत्य काल कहा जाता है? तो प्रारंभिक अवस्था को स्थापत्य काल कहते हैं। ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, संयुक्त परिवार सहयोगी है। संयुक्त परिवार सहयोगी किसमें? श्रम विभाजन में। ऑप्शन नंबर इसका दा करेक्ट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा परिवार का कार्य नहीं है? इनमें से परिवार का कार्य क्या नहीं होता है भैया? इनमें से फटाफट से आप बताएंगे। तो वृद्धों की देखभाल करना परिवार का काम होता है। ठीक है, शारीरिक इच्छाओं की संतुष्टि करना ये भी होता है, संतान उत्पत्ति करना परिवार का काम, बच्चों का पालन पोषण करना ये सब परिवार का ही काम होता है, तो इनमें से सभी, ठीक है। शारीरिक इच्छाओं की संतुष्टि तो ये भी परिवार ही करता है, मतलब परिवार शारीरिक इच्छाओं आपकी इच्छाओं को कर देगा लेकिन सभी की इच्छाओं को, मतलब कि ये थोड़ा सा इसमें से डाउट लग रहा है, तो ये ऑप्शन इसका लगा सकते हैं आप। हालांकि अपनी शारीरिक इच्छाओं की पूर्ति आप स्वयं करते हैं, ठीक है, परिवार वाले भी आपकी मदद कर सकते हैं, लेकिन बच्चों का पालन पोषण करना, संतान उत्पत्ति, वृद्धों की देखभाल, ये सब परिवार के कार्य में शामिल है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा मानवीय साधन नहीं है? कौन सा मानवीय साधन नहीं भैया, इनमें से फटाफट से आप बताएंगे मानवीय साधन कौन सा नहीं है। देखिए ज्ञान, रुचि, समय या सुविधाएं। तो ज्ञान मानवीय साधन है, रुचि, समय मानवीय साधन है, सुविधा जो होती है मानवीय साधन नहीं है। अगला क्वेश्चन है, साधनों का प्रयोग संभावित होता है। तो ज्ञान, रुचि, समय, देखिए समय जो होता है मानवीय साधन नहीं होता है, समय मानवीय साधन नहीं होता है, सुविधाएं भी होती हैं, समय आपके कंट्रोल में नहीं होता, ठीक है। बाकी रुचि आपकी क्या होगी आप डिसाइड करते हैं, ज्ञान आपके पास कितना होगा आप डिसाइड करते हैं, सुविधा आप कौन कौन सी यूज करते हैं आप डिसाइड करते हैं, समय जो होता है अपने हिसाब से चलता है। आगे देखें, साधनों का प्रयोग प्रभावित होता है, साधनों का प्रयोग प्रभावित होता है जो है पारिवारिक जीवन चक्र से, जीवन के प्रति दृष्टिकोण से, सामाजिक आर्थिक स्थिति से, इन तीनों से option number D correct answer का उपयुक्त सभी से। अगला प्रश्न, किसने मूल्यों को आंतरिक और बाह्य मूल्यों में बांटा है? तो आंतरिक और बाह्य मूल्यों में किसने बांटा है? पारकर महोदय ने बांटा है मूल्यों को, ऑप्शन नंबर बा करेक्ट आंसर होगा। आयोजन के गुण हैं, आयोजन के गुण कौन से हैं भैया? देखें लोचमयता, अस्पष्टता, जटिलता, ये सब आयोजन के गुण है, डी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, आयोजन को क्रिया की पूर्व निर्धारित विधि किस विद्वान ने कहा? तो आयोजन को क्रिया की पूर्व निर्धारित विधि किस विद्वान ने कहा? ली ब्रेंटन ने कहा था, ऑप्शन नंबर इसका बा करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक बात और ध्यान रखिएगा, आप सभी लोग को करिकुलर मास्टर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपकी परीक्षा के लिए बेहतर तैयारी जो है यहाँ पर करवाई जाएगी। आप थर्ड सेमेस्टर में पहुँच रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही बेहतर लेक्चर आपको यहाँ पर मिलेंगे, ठीक है। तो अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है को करिकुलर मास्टर यूट्यूब चैनल को, तो को करिकुलर मास्टर चैनल आपके लिए दो हज़ार मतलब कि दो हज़ार चौबीस में ही आप देखते हैं जो थर्ड सेमेस्टर की आपकी परीक्षा होगी, थर्ड सेमेस्टर में आप जाएंगे इसके बाद में, तो आपके लिए बेहतर तैयारी वहां पर करवाई जाएगी। तो आप उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, SHUKLA STUDY POINT पर भी तैयारी आपको विधिवत तरीके से मिलती रहेगी। तो आप इन दोनों चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, घड़ी का समय नियंत्रित करता है, बताएं घड़ी का समय नियंत्रित करता है भैया क्या? तो घड़ी का समय नियंत्रित करता है, फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। कार्य करने के समय को, प्रतीक्षा के समय को, या फिर दैनिक आदतें, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो विश्रा प्रश्न क्या पूछा गया है? घड़ी का समय नियंत्रित करता है, तो बिल्कुल कार्य करने का समय, ऑप्शन नंबर आ करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, अत्यधिक कार्यभार संबंधित है। अत्यधिक कार्यभार जो है समय से रिलेटेड होता है, सा ऑप्शन। अगला प्रश्न, विश्राम निम्न निम्न प्रकार किया जा सकता है। विश्राम आप कैसे कर सकते हैं? अधिक श्रम के बाद हल्का कार्य करके, शारीरिक मुद्रा में परिवर्तन करके, नीरस कार्य के बाद रुचिकर कार्य करके, ठीक है, ये तीनों काम करके आप विश्राम कर सकते हैं। डी ऑप्शन ऊपर तो सभी करेक्ट आंसर होगा।
कार्य सरलीकरण में प्रयुक्त तकनीकें कौन सी हैं? कार्य सरलीकरण में आप देखते हैं पेन और पेंसिल तकनीकी जो होती है सबसे बेटर मानी जाती है, डी डी ऑप्शन। अगला प्रश्न, इनमें से कौन सा एक समय व्यवस्थापन का यंत्र नहीं है? समय व्यवस्थापन का यंत्र इनमें से थकान नहीं है, बाकी अत्यधिक भार, कार्य का चक्र और विश्राम काल, ये सब कार्य व्यवस्थापन के यंत्र हैं। अगला प्रश्न, जिस कार्य को करने में हमें आय प्राप्त होती है वह आय कौन सी कहलाती है? तो जिन कार्यों को करने से हमें आय प्राप्त होती है वह आय आर्थिक आय कहती कहलाती है। ऑप्शन नंबर इसका बा करेक्ट आंसर होगा। परिवार की आय का प्रमुख साधन है, परिवार की आय का प्रमुख साधन है होता है मासिक वेतन। ऑप्शन नंबर इसका दा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, मांसपेशियों में लैक्टिक अम्ल के एकत्रित होने का क्या कारण है? तो इसका कारण होता है शारीरिक थकान। ऑप्शन नंबर इसका बा करेक्ट आंसर होगा। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ऐसे ही प्रश्न आपकी परीक्षा में आते रहते हैं, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अच्छा, परिवार के बजट को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं? तो आपकी आवश्यकता कितनी है, पारिवारिक जीवन चक्र और परिवार के सदस्यों की संख्या कितनी है, इन सभी बातों पर डिपेंड करता है। अच्छा बताएं, बचत की जा सकती है बैंकों द्वारा, पोस्ट ऑफिस के द्वारा, म्यूचुअल फंड्स के द्वारा, तो इन सभी के द्वारा जो है आप बचत कर सकते हैं। तो राष्ट्रीय बचत पत्र लिए जा सकते हैं पोस्ट ऑफिस से, बिल्कुल बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, पेंशन दी जाती है किसको? बच्चों को, सेवानिवृत्त व्यक्तियों को या किशोरों को? तो पेंशन मिलती है सेवानिवृत्त व्यक्तियों को, यानी जो छुट्टी पा चुके हैं उनको पेंशन मिलती है। क्लियर, ये बात आप ध्यान रखेंगे। क्लियर, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ, चु, आ चुका है। बच्चों को नहीं रखना चाहिए, बच मतलब बचत को, बचत को नहीं रखना चाहिए, बताएं बचत को कहाँ पर नहीं रखना चाहिए भैया? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। बचत को बैंक में नहीं रखना चाहिए, मतलब बचत को बैंक में रखना चाहिए, बिल्कुल ठीक है। जीवन बीमा में भी रख सकते हैं, पोस्ट ऑफिस में भी रख सकते हैं, घर में नहीं रखना चाहिए, तो इसका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, मिक्सर और ग्राइंडर किसने मतलब किससे चलाया जाता है? मिक्सर और ग्राइंडर जो होता है ये विद्युत मोटर से चलाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर इसका विद्युत मोटर से चलाए जाते हैं, बिल्कुल बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। मिक्सर और ग्राइंडर कार्य क्या करता है? तो ये यांत्रिक कार्य करता है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, कार्य सरलीकरण के संबंध रुचि जागृत की जाती है संबंध में, कार्य सरलीकरण के संबंध में रुचि जागृत करी की जाती है तो किसके द्वारा? पत्र पत्रिकाओं के द्वारा, प्रेरणा के द्वारा, प्रदर्शन के द्वारा, इन सभी के द्वारा। डी ऑप्शन उपरोक्त सभी के द्वारा। अगला प्रश्न, कार्य सरलीकरण से संरक्षित नहीं है, बताएं। कार्य सरलीकरण से संरक्षित मतलब संरक्षित किया जाता है किसको? कार्य सरलीकरण से संरक्षित किया जाता है किसको? समय और ऊर्जा को, बिल्कुल ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, कागज एवं कलम तकनीकी प्रयुक्त होती है, कागज और कलम तकनीकी प्रयुक्त होती किसमें? कार्य सरलीकरण में। बा ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे देखेंगे अगला प्रश्न, कार्य सरलीकरण के लिए किसने परिवर्तन के नियम को प्रस्तावित किया है? तो किसने किया है? मुंडेल महोदय ने। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर होगा। आगे देखेंगे अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ऐसे ही प्रश्न परीक्षा में आपसे पूछे जाते रहते हैं, ठीक है, तो आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं ये सब, ये बात आप ध्यान रखेंगे। चलें प्रश्न अगला आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। देखिए ये सब प्रश्न परीक्षा में हंड्रेड परसेंट आने वाले हैं, आप इन प्रश्नों को सभी लोग तैयार कर लें, ठीक है। ऐसे ही प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जाते रहते हैं। अच्छा, तो थकान कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की होती है, एक मानसिक थकान और शारीरिक थकान। प्रश्न पूछा गया है 2022 में। आपसे प्रश्न पूछा गया था कि कार्य सरलीकरण का उद्देश्य है। ऑप्शन ए दिया था सभी प्रकार के अनावश्यक मूवमेंट का खत्म करना, बी ऑप्शन था कार्य कार्य मतलब कार्य प्रवाह में सुधार करना, ऑप्शन सी दिया था कार्य उत्पादन में सुधार करना। क्या करेक्ट आंसर होगा? उपरोक्त तो सभी, यानी कि ये तीनों ऑप्शन, ठीक है। कार्य सरलीकरण के सभी उद्देश्य हैं। आपसे पूछा गया था सोलर कुकर में पेंटिंग के लिए किस रंग का प्रयोग किया जाता है, तो काले रंग का प्रयोग करते हैं। अच्छा, प्रेशर कुकर में खाना लगभग कब पकाया जाता है? तो 121 डिग्री सेल्सियस तापमान पर प्रेशर कुकर में खाना पकाया जाता है। ओके, ये बात आप ध्यान रखेंगे। आपसे पूछा गया था कि मुंडल ने मुंडल महोदय ने परिवर्तन के कितने वर्ग किए हैं, तो तीन वर्ग किए थे मुंडल महोदय ने परिवर्तन के, ये बात भी आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। ऐसे आपसे प्रश्न पूछा गया था कि टोर्सल प्रयास के अंतर्गत क्या आता है, तो झुकना, उठना, उठाना और मुड़ना, ये सब टोर्सल प्रयास के अंतर्गत आता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। उठना, खींचना, धक्का देना, उठाना, ये सब टोर्सल प्रयास ही है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अच्छा, चलना, हिलना, खड़ा होना, ये किसके अंतर्गत आता है? ये ये पेडल प्रयास है, ठीक है, ये पेडल प्रयास के अंतर्गत आता है। ओके, ये बात आप ध्यान रखेंगे। क्लियर। एक प्रश्न पूछा गया था कि हाथों के द्वारा की जाने वाली गतिविधियां, आपसे था कपड़े धोना ऑप्शन ए, बी ऑप्शन था खाना बनाना, सी ऑप्शन था सब्जी काटना, तो ये सब हाथों के द्वारा ही की जाती है, तो डी ऑप्शन दिया था ऊपर तो सभी, तो करेक्ट आंसर वो हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप इन चीज़ों को, अच्छा रेफ्रिजरेटर के हिस्सों में फ्रीजर, शीतलक, कंप्रेसर तीनों आते हैं, ये भी प्रश्न आपसे पूछा गया था। तो ऐसे प्रश्न कई पूछे जा सकते हैं आपकी परीक्षा में, ये बात ध्यान रखेंगे। प्रश्न है कौन कौन से कक्ष एक समूह बनाते हैं, तो देखें रसोई घर, भोजन कक्ष और भंडार गृह समूह, ये एक समूह बनाते हैं। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, मकान बनवाने के लिए सबसे अच्छी भूमि कौन सी होती है? मकान बनवाने की सबसे अच्छी भूमि होती है कंकरीली पथरीली भूमि। ऑप्शन नंबर बा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, बृहदता का उद्देश्य आवास में, बृहदता मतलब होता है कि भाई कम स्थान में ज़्यादा चीज़ें यूज कर लेना, तो स्थान की अधिकाधिक बचत करना ही बृहदता कहलाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, क्षैतिज संवहन का क्या अर्थ है? क्षैतिज संवहन का अर्थ होता है एक ही तल पर आना जाना, ये क्षैतिज संवहन होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका बा करेक्ट, यानी एक कमरे से दूसरे कमरे में जाना, ठीक है, जो पैरेलल हो मतलब कि क्षैतिज हो, यानी कि एक ही मंजिल पर हो, तो वो होता है। बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, काल भूखंड में अनिर्मित क्षेत्र का प्रतिशत कितना होना चाहिए, बताएं। काल भूखंड में अनिर्मित क्षेत्र का प्रतिशत कितना होना चाहिए भैया, तो इसमें कितना होना चाहिए फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। काल भूखंड में अनिर्मित क्षेत्र का जो परसेंटेज होता है कितना होना चाहिए, चालीस प्रतिशत होना चाहिए। ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये सब प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। अच्छा बताएं, प्रेशर कुकर के भाग कौन से होते हैं? इसे देखें, ऑप्शन ए दिया था सीटी, ऑप्शन बी दिया था ढक्कन, ऑप्शन सी दिया था आपका गैसकेट। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ये सभी प्रेशर कुकर के सभी भाग हैं। प्रेशर कुकर में कौन सा चीज़ तैयार नहीं कर सकते? तो पेपर प्रेशर कुकर से आप दाल बना सकते हैं, चावल बना सकते हैं, आलू भी उबाल सकते हैं, लेकिन आप चपाती यानी रोटी नहीं बना सकते। तो ऑप्शन नंबर डी में दिया था रोटी, तो रोटी नहीं बना सकते, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ऐसे कई प्रश्न आपसे पूछेंगे, ठीक है। आपसे पूछेगा श्रम बचाने वाले उपकरण कौन कौन से हैं, तो आप बताएंगे वैक्यूम क्लीनर हो गया, वॉशिंग मशीन हो गया, सोलर कुकर हो गया, ये सब आपके काम को बहुत कम में कम समय में निपटा देते हैं, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। क्लियर। आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। अगला प्रश्न आ चुका है, नगरों में स्वच्छता की देखभाल और व्यवस्था किसके द्वारा की जाती है? तो नगरों में स्वच्छता की देखभाल और व्यवस्था करी जाती है सैनिटरी इंस्पेक्टर के द्वारा। ऑप्शन नंबर इसका बा करेक्ट आंसर होगा। और लास्ट प्रश्न है आज के वीडियो का कि गंदे पानी के निस्तारण की जो है तनुकरण विधि के अंतर्गत इसे गंदे पानी को डाला जाता है कहाँ पर? समुद्र में, नदी में, नाले में या तालाब में? तो समुद्र में एक प्रकार से गंदे पानी के निस्तारण की जो तनुकरण विधि है उसके अंतर्गत गंदे पानी को समुद्र में, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नाले के माध्यम से तालाब में, नदी में जाता है, नदी के माध्यम से फिर समुद्र में निकल जाता है। तो इस तरीके से आपके ये तमाम प्रकार के प्रश्न थे जो कि आपकी परीक्षा में पूछे गए थे। एक प्रश्न आपसे पूछा गया था 2023 में कि जो है गैस चूल्हा किसकी सहायता से चलता है? सीएनजी के, कोयला के, बिजली के या एलपीजी के? बताएं। गैस चूल्हा किसकी सहायता चलता है? जो गैस सिलेंडर होता है उसमें क्या होता है? उसमें एलपीजी होती है, ये बात आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। क्या होता है? एलपीजी होती है, ओके। तो बिल्कुल परेशान नहीं होना है आपको, ओके, ये बात आप ध्यान रखेंगे। आपसे पूछा जाता है कि जो है, मैं आपको प्रश्न पूछ रहा हूँ, विद्युत उपकरणों का उदाहरण नहीं है, फ्रिज, गीजर, वॉशिंग मशीन या चूल्हा रहित चूल्हा, मतलब कि धुआं रहित चूल्हा। तो विद्युत उपकरण से क्या चलता है? देखिए फ्रिज विद्युत से चलता है, बिजली से, गीजर भी बिजली से चलता है, वॉशिंग मशीन भी बिजली से चलती है, जो धुआं रहित चूल्हा होता है ये इससे नहीं चलता बिजली से। तो इसका खा मतलब यही ऑप्शन एक प्रकार से सही होगा, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। आपसे पूछा जाता था कि सोलर कुकर, सोलर कुकर में भोजन किसकी सहायता से पकाया जाता है? बिजली की, कोयला के, या जो है सूरज की रोशनी से, या फिर वैसे। तो सोलर कुकर में जो होता है भोजन जो होता है सूरज की रोशनी से पकाया जाता है, क्योंकि सोलर आगे लगा हुआ है, तो सोलर कुकर, ये बात ध्यान रखेंगे। 2023 में प्रश्न पूछा गया था, आप लोग परेशान ना हो इसके लिए मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो ऐसे प्रश्न कई आपसे पूछे जाते हैं। अच्छा बताएं, ऑपरेशन चार्ट में छोटा वृत्त इंगित करता है क्या? एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना, ऑपरेशन चार्ट में छोटा वृत्त इंगित करता है ये, क्लियर। छोटा वृत्त माने छोटा एक वृत्त ऐसे छोटा सा, ठीक है। आ, तो ऑपरेशन चार्ट में अगर छोटा वृत्त है इसका मतलब है कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना यहाँ पर है, ओके।
ऐसे कई प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जाते रहते हैं, तो आप इन प्रश्नों को थोड़ा सा तैयार कर लीजिएगा। प्रश्न आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अच्छा, वॉशिंग मशीन का उपयोग क्यों करते हैं आप? कपड़े को साफ करने के लिए और सुखाने के लिए वॉशिंग मशीन का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अच्छा, वैक्यूम क्लीनर, क्लीनर में क्या होता है? पंखा होता है, मोटर होता है, फिल्टर होता है, ये तीनों होते हैं वैक्यूम क्लीनर में। तो आपसे प्रश्न पूछेगा कि एक वैक्यूम क्लीनर में कितने हिस्से होते हैं, तो पंखा, मोटर, फिल्टर ये सब होते हैं। ओके, तो ऐसे प्रश्न परीक्षा में आएंगे आपसे, तो आप इन चीज़ों को ध्यान रखिएगा। धन्यवाद, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और आज शाम को फोर्थ सेमेस्टर की इकोनॉमी मतलब इसकी क्लास होने वाली है आपकी, ठीक है। फोर्थ सेमेस्टर home science की क्लास आज, आज रात में होगी, तो आप उसके लिए तैयार रहिएगा, ठीक है। धन्यवाद, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।